Hey guys, welcome to my YouTube channel Rana education. जी हाँ, आज हम बात करने वाले हैं time table of online crash course for NHTET 2021 batch second. जी हाँ गाइस, हमारा फर्स्ट बैच हुआ था फरवरी 2021 में, क्योंकि 27 को आपका एग्ज़ाम होना था जो 2020 का पेंडिंग एग्ज़ाम था। ये वीडियो थोड़ा सा लेंथी होने वाला है, बट जिनको NHTET की ज़रूरत है वो इस वीडियो को पूरा देखेंगे। अगर आप NHTET में इंटरेस्टेड नहीं हैं, आप इस वीडियो को अभी क्विट कर सकते हैं, अभी आप जा सकते हैं। ओके, सो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। बट उससे पहले गाइज, अगर आप ये वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि फ्यूचर में हमारे NHTET के ऊपर और जिसको कोई NHTET बोलते हैं उसके ऊपर बहुत सारे वीडियोज़ आने वाले हैं। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। जी हाँ, बिल्कुल सही पढ़ा है आपने थंबनेल में, 2020 बैच के दो स्टूडेंट्स ने NHTET को क्वालिफाई किया है। आइए देखते हैं कौन है वो। तो जैसे कि आप सबको पता है, NH 2020 का रिजल्ट आ चुका है। ये NCHM की ऑफिशियल वेबसाइट है और यहाँ पे जैसे ही आप क्वालिफाइड कैंडिडेट के इस पर क्लिक करते हो गाइज, तो ये रिजल्ट आपके सामने खुल जाता है। ओके गाइज, तो एक तो है मिस्टर राहुल मिश्रा, जिन्होंने टीचिंग एसोसिएट के लिए क्वालिफाई किया है गाइज, और जो दूसरे स्टूडेंट है मेरे वो थोड़े से अनलक्की हैं। जो मेरे दूसरे स्टूडेंट हैं गाइज, उन्होंने बहुत ही अच्छा स्कोर किया है। He is mister Khushnoor Alam. Okay, और उन्होंने 268 मार्क्स ग्रैब किए हैं आउट ऑफ 400। ये बहुत अनलक्की हैं क्योंकि इनका कुछ डिग्री में प्रॉब्लम है। ओके, आप यहाँ पे देख सकते हैं रिमार्क्स में स्पेशली लिखा हुआ है, although secured qualifying marks since graduation is through distance learning mode not declared qualified. जो मार्क्स चाहिए थे गाइज वो खुशनूर आलम ने ग्रैब कर लिए थे। बहुत ही अच्छे मार्क्स हैं इनके, जो टॉपर्स हैं उनके, अगर ये इनकी डिग्री में कोई प्रॉब्लम नहीं होती तो ये टॉप 10 में होते। ओके, तो दो स्टूडेंट्स मिस्टर राहुल मिश्रा जिन्होंने टीचिंग एसोसिएट के लिए क्वालिफाई किया है, और सेकंड स्टूडेंट मिस्टर खुशनूर आलम जिन्होंने मार्क्स के अकॉर्डिंग क्वालिफाई कर लिया है, बट डिग्री में कुछ प्रॉब्लम होने की वजह से NCHM ने उनको क्वालिफाई डिक्लेयर नहीं किया है। गाइज, इन दोनों के साथ मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा, इनका एक्सपीरियंस कैसा रहा RANA EDUCATION में, जो मेरा CRASH COURSE इन्होंने लिया था उनसे इनको कितनी हेल्प हुई, इनके साथ मैं एक अलग से वीडियो शूट करूंगा। ऑलराइट, जी हाँ, आज हम बात करने वाले हैं time table of online crash course of NHTET 2021 and batch guys second batch होने वाला है, क्योंकि फर्स्ट बैच हमारा फरवरी में हो चुका है। क्योंकि नोटिफिकेशन कभी भी आ सकती है गाइस, हम नोटिफिकेशन का वेट नहीं करेंगे। ट्वेंटी ट्वेंटी में भी ऐसे ही हुआ था, अप्रैल में नोटिफिकेशन आई थी, बट because of COVID nineteen वो एग्ज़ाम टाइम पे नहीं हो पाया। और 2021 में फैब फैब सेकंड ऑफ फरवरी को नोटिफिकेशन आई थी कि 27 को आपका एग्ज़ाम होने वाला है। अब इतने कम टाइम में गाइस एग्ज़ाम की तैयारी इंसान नहीं कर पाता है, तो इस बार हम नोटिफिकेशन का वेट नहीं करेंगे, हम अपनी प्रिपरेशन शुरू कर देंगे। नोटिफिकेशन जब आएगी तब आएगी। Alright, so time table of online crash course of NHTET 2020।
One batch second. Okay guys, ये बैच शुरू हो रहा है ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ अप्रैल। ओके, आज एटीन्थ को मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। Next to next Monday twenty seventh of April को ये शुरू होगा और नाइनटीन्थ ऑफ जून तक गाइज आपका बैच कोर्स चलने वाला है। ओके, टोटल फिफ्टी डेज यहाँ पे बनेंगे, है ना। फिफ्टी डेज का ये कंप्लीट कोर्स है, जितना भी आपके सिलेबस में है वो सब कुछ गाइज आपको यहाँ पे मिलने वाला है। ओके, देन टाइमिंग क्या रहेगी हमारी, जो टाइमिंग है, timing for what? Timing actually interaction timing, notes timing, mock tests and MCQ, everything uploading timing. Okay, nine to ten PM daily. Daily means Monday to Friday. Okay, so Monday to Friday जो कंटेंट है, जो नोट्स हैं, जो वीडियोस हैं और जो मॉक टेस्ट हैं, सबसे इंपॉर्टेंट गाइज, वो डेली इसमें अपलोड किए जाएंगे। लाइव क्लासेस के लिए बच्चे बोलते हैं, लेकिन एक्चुअली क्या होता है गाइज, पाँच या छः एडमिशन्स आती हैं और पाँच या छः एडमिशन्स के लिए लाइव क्लासेस करना एक घंटे की कन्वीनियंट नहीं रहता है। यस, अगर बहुत सारी एडमिशन्स इसमें आती हैं then definitely there will be live classes for paper one, paper two, paper three. However अभी के लिए क्या है कि डेली आपको मॉक टेस्ट मिलेगा। अभी मैं आपको आगे समझाऊंगा कि टाइम टेबल कैसे चलने वाला है। ओके, तो डेली सभी टॉपिक्स के आपको मॉक टेस्ट मिलेंगे। मॉक टेस्ट मतलब एक मॉक टेस्ट में ट्वेंटी क्वेश्चंस होंगे। ओके, प्लस जो इंटरेक्शन हमारी होगी, अगर बच्चों के डाउट्स आते हैं तो उस पर एक अलग से वीडियो भी बनाया जाएगा। ओके, और अगर बच्चे बोलते हैं कि हमें इंटरेक्शन करनी है, सो नाइन और टेन पी एम के बीच में मेरी एप्लीकेशन में लाइव जाने की ऑप्शन होती है, तो वहीं पे लाइव जाके हम बच्चों से इंटरेक्शन भी करेंगे। ओके गाइज, तो ये एक पूरा स्केड्यूल यहाँ पे रहता है। So interaction, notes, mock tests, MCQs, everything, uploading time, interaction time जो है वो Monday to Friday nine to ten P M रहने वाला है guys. Okay, then class test on every Saturday. Okay, ये क्रक्स है जो आपका क्लास, जितने बच्चे हैं, जिन बच्चों ने, जो बच्चे इस कोर्स को परचेज करेंगे उनका एक क्लास टेस्ट होगा ताकि उनको पता लगे कि वो कितना लर्न कर रहे हैं और कैसे उनकी वो अपने आप को सेल्फ इवेल्युएट कर पाएँ। ओके गाइस, संडे को ऑफ रहेगा, है ना, Sunday will be off. Okay, ताकि रेस्ट भी बहुत जरूरी है, है ना। देन ट्वेंटी सेवन को हम शुरू करने वाले हैं, तो ट्वेंटी सेवन अप्रैल से लेके गाइज इलेवेंथ ऑफ मई तक हम पढ़ने वाले हैं पेपर वन। ओके, आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा टाइम डेडिकेट किया गया है paper one. As you know paper one में फिफ्टी क्वेश्चंस होते हैं। ओके, और ये हंड्रेड मार्क्स का होता है। ऑलराइट, अब कैसे इसमें क्लासेस होंगी, कैसे पूरा कंटेंट आपको मिलेगा। सत्ताईस अप्रैल से लेके ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अप्रैल तक टीचिंग एप्टीट्यूड के जो ऑलरेडी वीडियो लेक्चर्स अभी हैं, प्लस डेली 27 को, 28 को और 29 को टीचिंग एप्टीट्यूड के लेक्चर ऑलरेडी हैं, प्लस मॉक टेस्ट आपको डेली इसमें अपलोड किए जाएंगे। सो यू कैन कैलकुलेट कि तीन दिन हैं तो 60 क्वेश्चंस टीचिंग एप्टीट्यूड के यहाँ पे गाइस अपलोड किए जाएंगे। प्लस उसके बाद 30 अप्रैल से लेके 4 मई तक, है ना, बीच में संडे भी है इसके, ओके। 30 अप्रैल से लेके गाइस 4 मई तक रिसर्च एप्टीट्यूड के मॉक टेस्ट मिलेंगे आपको, ओके, और कोई डाउट होगा आपका तो वो सॉल्व किया जाएगा, ओके। उसके बाद गाइस 5 मई को, फिफ्थ ऑफ मई को रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, बहुत सारे रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन आपको इसमें मिलेंगे, प्लस उसके मॉक टेस्ट आपको मिलेंगे। आपको पता है आपका जो एग्जाम है वो ऑफलाइन मोड में होता है, है ना, आपको अभी भी you know hard copy मिलती है, ओके, और आपको उस पर सर्कल करने होते हैं ओ एम आर शीट पे, ओके। लेकिन जो एन टी ए का पैटर्न है, अगर आप में से बहुतों को पता हो, जैसे एन टी ए नेट का एग्ज़ाम करवाता है टूरिज्म का, ओके, ये बहुत से एग्ज़ाम करवाता है एन टी ए, तो उनके जो एग्ज़ाम है वो कंप्यूटर पे होते हैं, है ना, तो वहाँ पे आ, उसको सी बी टी बोलते हैं, C B T mode, okay guys, computer based testing, है ना। मेरे जो मॉक टेस्ट हैं वो बिल्कुल जैसे एनटीए एग्ज़ाम कंडक्ट करवाता है गाइज, बिल्कुल उसी पैटर्न में आपको मिलेंगे, है ना। मेरी जो एप्लीकेशन है RANA EDUCATION, वो सेल फोन पे, लैपटॉप पे, डेस्कटॉप पे, आईपैड पे, एंड्रॉयड पे, एप्पल स्टोर, कहीं भी आप उसको खोल सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं, ओके। मेरी एप्लीकेशन पे कैसे ये सब कुछ चलेगा वो मैं इस वीडियो के लास्ट में आपको बताऊंगा। अभी हम डिस्कस कर लेते हैं टाइम टेबल, ओके। तो 5 तारीख को रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के आपको बहुत सारे पैराग्राफ मिलेंगे, ओके, उनको सॉल्व कैसे, उनको सॉल्व कैसे करना है वो उसमें बताया हुआ है। वीडियो जिसका अवेलेबल है कि कैसे आप रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन की प्रैक्टिस कर सकते हैं, ओके। डेली का आपको एक पैसेज पढ़ना होता है, वो सब उस वीडियो में अवेलेबल है, जो रिकॉर्डेड वीडियो इसमें ऑलरेडी अवेलेबल है। सिक्स ऑफ मे को बहुत important teaching aptitude and research aptitude. आपको पता है जो आपका पेपर 1 है उसमें maximum question teaching aptitude and research aptitude के आते हैं, तो उन दोनों को मिला के गाइज आपका एक मॉक टेस्ट बनाया जाएगा, एक क्लास टेस्ट बनाया जाएगा, और जितने भी बच्चे हैं उन सबको वो असाइन किया जाएगा, ताकि आपको साथ-साथ में लेक्चर्स को सुनने के साथ-साथ मॉक टेस्ट को अटेम्प्ट करने के साथ-साथ आपको ये भी पता लगता रहे कि आप कितना ग्रैब कर रहे हैं, आप कितना स्कोर कर पा रहे हैं। ऑलराइट, तो टीचिंग एप्टीट्यूड हमने पढ़ लिया, रिसर्च एप्टीट्यूड हमने पढ़ लिया, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन हमने पढ़ लिया, और उसके बाद आपको टीचिंग प्लस रिसर्च का एक क्लास टेस्ट असाइन किया जाएगा, ओके। तो ये काम किया जाएगा 6 मई को, है ना।
है। उसके बाद 7 मई और 8 मई को दो दिनों में हम पढ़ने वाले हैं reasoning and GK lectures with mock test. आपको पता है पेपर वन में रीजनिंग भी, रीजनिंग के क्वेश्चन भी आते हैं, प्लस आपका जो जीके है गाइस उसके क्वेश्चन भी यहाँ पे पूछे जाते हैं। तो complete GK plus current affair कहाँ से पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, वो लेक्चर्स आपको यहाँ पे दिए जाएंगे, प्लस मॉक टेस्ट आपको यहाँ पे दिए जाएंगे। गाइस 10 और 11 मई को, tenth of May and eleventh of May को आपको मिलने वाले हैं previous years question papers of paper one in the form of mock test with answer key. तो आपको पता है 2017, 2017 से आपका NHTET होना शुरू हुआ था। तो 17, 18, 19, 20 जितने भी आपके NHTET के एग्जाम हुए हैं वहां पे जो पेपर वन है वो कंप्लीट सॉल्व आपको यहाँ पे मिलने वाला है अलॉन्ग विद आंसर की। मींस आप सोचो आपके सामने एक पेपर खुलेगा पेपर वन, आप उसको अटेम्प्ट करेंगे, ऑलराइट, और लास्ट में आपको उसके आंसर भी मिलेंगे, लास्ट में आपको उसके आंसर की भी मिलेगी, ओके, ताकि ताकि आपकी अच्छे से प्रैक्टिस हो सके, ओके, और आप अपने आप को सेल्फ इवेल्युएट कर पाओ कि पेपर वन मैंने पूरा पढ़ लिया है, अब मैं पेपर वन में कैसा परफॉर्म कर रहा हूँ, वो कैसे मालूम पड़ेगा आप जब प्रीवियस ईयर्स के पेपर को सॉल्व करोगे, ओके। तो पेपर वन को हम इलेवेंथ ऑफ मे तक गाइस पढ़ के खत्म कर लेंगे along with mock tests, along with previous year solved paper. उसके बाद हम 12 मई को शुरू करने वाले हैं पेपर टू, ओके। अगेन 50 क्वेश्चंस गाइज यहाँ पे होते हैं और अगेन ये भी 100 मार्क्स का आपका गाइज यहाँ से टोटल वेटेज बनती है। 12 मई को हम पढ़ना शुरू करेंगे, टिल 25 मई तक हम पेपर टू ही पढ़ेंगे। कैसे पढ़ेंगे? 12 मई से लेकर 14 मई तक तीन दिन लगातार आपको nutrition with mock test and food science with mock test, okay. आपको पता है पेपर टू का ये सिलेबस में है, यहाँ से जितने भी मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हैं वो ऑलरेडी इसमें हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल तो वीडियोस यहाँ पे ऑलरेडी अवेलेबल हैं, ओके। इन सभी टॉपिक्स को बहुत ही डिटेल में समझाया हुआ है। न्यूट्रिशन के 4 वीडियोस हैं, फूड साइंस के 3 वीडियोस हैं, सारे टॉपिक्स को बहुत डिटेल में समझाया हुआ है जो ऐप में ऑलरेडी अवेलेबल हैं। प्लस 12 मई से लेके 14 मई तक डेली 20-20 क्वेश्चन के मॉक टेस्ट जो हैं वो इसमें अपलोड किए जाएंगे। देन 17 से लेके 19 मई तक hotel accounts with mock test, okay, इसके मॉक टेस्ट आपको मिलेंगे। प्लस 20 मई को हम न्यूट्रिशन एंड होटल अकाउंट का एक क्लास टेस्ट करेंगे, ओके, जिसमें इन दोनों के क्वेश्चंस रहेंगे, ताकि अगेन आप पेपर टू में भी अपने आप को सेल्फ इवेल्युएट गाइज कर पाओ। उसके बाद 21 मई से लेकर 24 मई तक हम पढ़ने वाले हैं मैनेजमेंट विद मॉक टेस्ट।
Already video lectures, recorded video lectures available हैं, जहां पे मैनेजमेंट की थ्योरीज को, बहुत जनरल कॉन्सेप्ट्स ऑफ मैनेजमेंट को समझाया गया है। प्लस 21 से लेकर 24 मई तक आपको मैनेजमेंट के मॉक टेस्ट क्वेश्चंस भी दिए जाएंगे फॉर योर बेटर प्रैक्टिस। उसके बाद 25 मई को हम क्या करने वाले हैं, पेपर टू के जो प्रीवियस ईयर्स के जो क्वेश्चन पेपर हैं वो solve in the form of online mock test along with answer key आपको गाइज यहाँ पे मिलने वाले हैं। ओके, तो पेपर वन, पेपर टू हम 25 मई तक पढ़ के खत्म कर लेंगे। उसके बाद 26 मई से लेके 17 जून तक, ओके, हमको पता है पेपर थ्री जो है गाइज उसमें 100 क्वेश्चंस होते हैं और इसकी जो वेटेज होती है वो होती है 200। ओके, 25-25 क्वेश्चन सभी फोर सेक्शन से पूछे जाते हैं। ओके, तो इसको हम कैसे पढ़ने वाले हैं, 26 मई से लेके 28 मई तक हाउसकीपिंग के मॉक टेस्ट आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं और 29 मई को एक 25 नंबर का क्लास टेस्ट हाउसकीपिंग का आपके लिए बना के असाइन किया जाएगा, ताकि आपको ये पता लगे कि आप हाउसकीपिंग में कैसा परफॉर्म कर रहे हैं। ओके, देन फ्रंट ऑफिस 1 जून से लेकर 4 जून तक फ्रंट ऑफिस के डेली आपको 20-20 नंबर के मॉक टेस्ट मिलेंगे। इट मींस 80 क्वेश्चंस आपको फ्रंट ऑफिस के मिलेंगे। 5 जून को हम क्या करने वाले हैं, क्लास टेस्ट बनेगा 25 नंबर का फ्रंट ऑफिस का, ताकि फ्रंट ऑफिस में आप कैसा परफॉर्म कर रहे हैं ये आप जान पाएं, है ना। Same for F and B service, 7 जून से लेकर 10 जून तक एफ एंड बी सर्विस के डेली 20-20 नंबर के मॉक टेस्ट। 11 जून को class test for food and beverage service, okay, आपके लिए डिजाइन किया जाएगा 25 मार्क्स का, ताकि आप अपने आप को एफ एंड बी सर्विस में भी सेल्फ इवेल्युएट कर पाओ। ओके, 12 जून से लेके 15 जून तक फूड प्रोडक्शन, ओके, 16 जून को प्रोडक्शन का क्लास टेस्ट, ताकि आप प्रोडक्शन में भी अपने आप को सेल्फ इवेल्युएट कर पाओ। 25 मार्क्स का क्लास टेस्ट ये भी रहने वाला है। ओके, 17 जून को 17 जून को जो प्रीवियस ईयर्स के पेपर थ्री है, ओके, प्रीवियस ईयर्स के जो एग्जाम हुए हैं वहां पे जो पेपर थ्री है वो complete solve in the form of online mock test along with answer key आपको गाइज यहाँ के प्रोवाइड किया जाएगा। ओके, 18 जून को हम करने वाले हैं online class test of you know NHTET model paper. Okay, तो मॉडल टेस्ट पेपर मींस आपके लिए एक 200 मार्क्स का एक complete model test paper design किया जाएगा, बिल्कुल न्यू क्वेश्चंस, ओके, जो मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस होंगे जो पूछे जा सकते हैं, ओके, वो गाइज आपके लिए यहाँ पे डिज़ाइन किया जाएगा। और नाइनटीन्थ को हमारा लास्ट डे होगा, ओके। यहाँ पे एक लास्ट लेक्चर आपके लिए गाइज लिया जाएगा, वहाँ पे एग्ज़ाम स्ट्रेटजीज, एग्ज़ाम में कैसे हमें you know strategies अपनानी चाहिए, कौन सी स्ट्रेटजीज हमें अडॉप्ट करनी चाहिए। नेगेटिव मार्किंग आपको पता है फ्रीक्वेंसी बहुत ज़्यादा है, पॉइंट फाइव की फ्रीक्वेंसी है NHTET में नेगेटिव मार्किंग की। तो नेगेटिव मार्किंग वाले एग्जाम में हमारे ट्रिक्स स्ट्रेटेजी क्या रहती है वो आपको यहाँ पे बताया जाएगा। टाइम मैनेजमेंट जो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वालिफाइंग टेक्निक है ना, मैं अभी रिजल्ट देख रहा था तो बहुत से बच्चे ऐसे हैं जो क्वालिफाई कर सकते थे, ओके, क्योंकि आपको पता है हमें क्वालिफाइंग मार्क्स तो लेने ही पड़ेंगे। ऐसा नहीं होता है कि आपने पेपर वन में तो फोर्टी क्वेश्चंस आपके सही हैं और पेपर टू में आपके पंद्रह ही क्वेश्चन सही हैं, ओके, तो आप पेपर टू में क्वालिफाई नहीं कर पाए। गाइस आपको paper one, paper two, paper three तीनों में पहले क्वालिफाइंग मार्क्स जो है वो लेने पड़ेंगे, उसके बाद आप मेरिट में आएंगे। तो कैसे हम नेगेटिव मार्किंग को देखते हुए, टाइम मैनेजमेंट को, टाइम को मैनेज करते हुए क्वालिफाइंग मार्क्स सबसे पहले लेंगे, वो ट्रिक्स आपको गाइज यहाँ पे बताए जाएंगे। और इसी के साथ हमारा ये जो कंप्लीट कोर्स है NHTET का वो नाइनटीन्थ ऑफ जून को गाइज ख़त्म हो। ओके गाइज, तो अब मैं आपको दिखाता हूँ ये सब कुछ कहाँ पे चलेगा, कौन सा प्लेटफॉर्म है। ओके गाइज, ये सब कुछ चलेगा मेरी अपनी एप्लीकेशन पे जिसका नाम है RANA EDUCATION. ओके, उसका लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसको डाउनलोड कैसे करना है, उसको इंस्टॉल कैसे करना है, ओके, वो सब कुछ उस, उस पर एक अलग से वीडियो बनाया हुआ है, उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ओके, तो आप उसको बहुत ईजिली इंस्टॉल कर सकते हो। उसको इंस्टॉल करने के बाद ओके, आप उसको फ़ोन पे खोल सकते हो, आप उसको लैपटॉप पे खोल सकते हो, you know desktop पे या लैपटॉप पे खोलने के लिए गाइज आपको टाइप करना होगा web.classplusapp.com। ये सब कुछ आपको मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ओके, वहाँ पे डेस्कटॉप पे खोलने के बाद ओके आप विजिट करेंगे स्टोर पे। ओके, स्टोर पे जाने के बाद गाइज आप क्लिक करेंगे यहाँ पे NHTET पे। NHTET पे आप जैसे ही प्रेस करते हैं तो आपके सामने NHTET के, ये जिसको NHTET बोल देते हैं, उसके चार कोर्सेज यहाँ पे खुलेंगे, है ना। अब मैं आपको सबका मतलब ओके और सब में डिफरेंस क्या है मैं आपको बता देता हूँ, है ना। सबसे पहले हम बात करेंगे NHTET basic. यहाँ पे लिखा होगा NHTET basic जिसका प्राइस है थ्री थाउजेंड। यहाँ पे आपको जो पेपर वन है वो कंप्लीट मिलेगा, उसके वीडियोस, उसके पीडीएफ, उसके एमसीक्यूज, उसके मॉक टेस्ट, ओके, एवरीथिंग, है ना। बट पेपर टू एंड थ्री के सिर्फ और सिर्फ पीडीएफ ही मिलेंगे, वीडियो लेक्चर्स नहीं मिलेंगे। इसका प्राइस है थ्री थाउजेंड। ओके, कई बच्चों को पेपर वन और टू दोनों चाहिए होते हैं। ओके, जिसको ओनली पेपर वन चाहिए वो बेसिक ले सकता है, जिसको पेपर वन और टू दोनों चाहिए वो ले सकता है प्लस, जिसका नाम है NHTET plus। यहाँ पे paper one and paper two complete मिलेगा। Okay, complete videos, everything along with mock test, but paper three के ओनली पीडीएफ मिलेंगे। इसका प्राइस है फोर्टी फाइव हंड्रेड। और जो कंप्लीट पैकेज है, ओके, जो ट्रेंडिंग है, आपको दिख रहा होगा यहाँ पे ट्रेंडिंग लिख के आ रहा है, that is advance crash course of NHTET advance, है ना, जिसका प्राइस है सिक्स थाउजेंड। ओके, अब इसमें आपको क्या मिलता है मैं आपको दिखा देता हूँ। ओके, अब जैसे ही इस पे क्लिक करते हो गाइस तो यहाँ पे आपके सामने खुल जाएगा। इसका प्राइस सिक्स थाउजेंड है आफ्टर डिस्काउंट। ओके, अब यहाँ पे क्या मिलेगा, रीड मोर पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे क्या क्या आपको मिलने वाला है। Paper one video explanation with PDF notes, paper two video explanation with PDF notes, paper three video explanation with PDF notes. Okay, then except food production, है ना, फूड प्रोडक्शन के कुछ वीडियोस आपको नहीं मिलेंगे, है ना। MCQ for all papers, month wise GK 2018 onwards. Okay, 2018 से लेके अभी तक मंथ वाइज जैन फेब मार्च पूरा जीके आपको यहाँ पे मिलने वाला है। Previous year question paper of NHTET with answer key. Okay, 2017 से लेके अभी तक NHTET के जितने भी एग्जाम हुए हैं वो पूरे सॉल्व आपको यहाँ मिलेंगे। Question paper with answer keys of exams held for assistant lecturers and lecturers at various IHMs। आपको पता है जैसे भी AIHM Chandigarh में, IHM Gurdaspur में लेक्चरर की पोस्ट के लिए एग्जाम हुआ था। ओके, तो उनके जो क्वेश्चन पेपर हैं वो भी सॉल्व आपको यहाँ पे मिलेंगे। Online live doubt clearing session and live classes for requested topic, जो मैंने आपको कहा था कि नाइन टू टेन पीएम कुछ टॉपिक पे हमारी लाइव इंटरेक्शन भी होगी, वो सिर्फ इसी में अवेलेबल है। Okay, and mock test for all paper, सभी पेपर्स के लिए आपको मॉक टेस्ट गाइज यहाँ पे मिलने वाले हैं, है ना। और जो फोर्थ कोर्स है उसका नाम है crash course of NHTET super. Okay, ये एडवांस था जिसका प्राइस सिक्स थाउजेंड था और ये सुपर है जिसका प्राइस गाइज थ्री थाउजेंड है। अब मैं आपको बता दूं सुपर में क्या और सुपर और एडवांस में क्या डिफरेंस है, है ना। जो सुपर वाला है वो बिल्कुल एडवांस वाले की कॉपी है, बट इस, इसकी जो वैलिडिटी है वो सिर्फ वन मंथ है। ओके, फरवरी में जब एक महीने का टाइम था, है ना, तो उन बच्चों के लिए डिज़ाइन किया गया था। तो ये जो सुपर है इसकी वैलिडिटी सिर्फ वन मंथ है। ओके, तो मैं आपको फिर से एक बार इन चारों में डिफरेंस क्या है वो बता देता हूँ। जो बेसिक है, ओके, पेपर वन कंप्लीट है उसमें, पेपर टू थ्री ओनली पीडीएफ है। जो प्लस है उसमें पेपर वन टू कंप्लीट है, ओके, पेपर थ्री ओनली पीडीएफ है। जो एडवांस है उसमें सब कुछ है, एक कंप्लीट पैकेज है। ओके, और जो सुपर है उसमें भी सब कुछ है, बट उसकी जो वैलिडिटी है वो सिर्फ वन मंथ है।
बाकी जो आपका एडवांस है, प्लस है एंड बेसिक है गाइज, इनकी जो वैलिडिटी है वो फोर मंथ्स है। Okay, from the date of purchase. अगर आप आज परचेज करते हैं, आज एटीन्थ ऑफ अप्रैल है, तो इसके बाद आप फोर मंथ्स इसमें प्लस कर लेंगे, तब तक आप इसमें सभी कंटेंट को, सभी वीडियोस को, सभी मॉक टेस्ट को, सभी कुछ को नंबर ऑफ टाइम इसको अटेम्प्ट कर सकते हो, कोई लिमिट इसमें नहीं है। ओके, अब आप बोलेंगे हमें डेमो भी चाहिए, हम कैसे मान लें? डेमो वीडियोस के जो लिंक हैं वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगे। अगर आपको वहां से नहीं देखने हो तो इस ऐप को जस्ट इंस्टॉल करें और उसके बाद स्टडी मटेरियल पे जाएं। ओके, अब जैसे ही स्टडी मटेरियल पे जाओगे, यहाँ पे आपको देख देखने को मिलेगा, आप वीडियोस पे क्लिक करेंगे, है ना, तो वीडियोस पे देखेंगे demo video lectures for NHTET, यहाँ पे क्लिक करेंगे। ओके, तो ये पेपर वन के वीडियोस हैं, इसमें डेमो वीडियोस पेपर टू के हैं और पेपर थ्री के हैं, है ना। डॉक्यूमेंट्स की बात करें तो यहाँ पे आप पीडीएफ का डेमो देख सकते हैं। तो यहाँ पे देखेंगे demo PDF for NHTET। Okay, यहाँ पे एन एस लेक्चर वन का है। Okay, then F and B lecture का है, रिसर्च एप्टीट्यूड का है, ओके, पेपर टू का है। सभी तीनों पेपर्स के पीडीएफ डेमो आपको गाइज यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। प्लस मॉक टेस्ट कैसे होंगे उसका भी डेमो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में गाइज आपको दिख जाएगा। ओके ओके तो गाइज ये था time table of second batch of NHTET 2021। मैंने आ, सारे ही डॉट्स आपके क्लियर करने की कोशिश करी है, इसलिए थोड़ा वीडियो लेंदी हो गया है। ओके, अगर फिर भी आपको कोई डाउट है तो इस वीडियो के लास्ट में मेरा Contact Number आपको मिल जाएगा। ओके, वहाँ पे आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, आप मुझे मेल कर सकते हैं, आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं, आप मुझे फ़ोन कर सकते हैं। ओके, जो भी आपको मीडियम पसंद आए, है ना। So guys, if you find this video informative, please share it at your social media like Instagram, Facebook and WhatsApp groups. Okay, and uh, uh, I hope that आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, and I hope that you will join this course, and I'll see you all in the class on 27th of April. Bye bye, take care.